डाकिया नाम के इस impala की गर्दन को बोलू नाम का ये चीता पकड़ लेता है। बोलू का ये साथी बिल्ला नाम का ये चीता बोलू को बैकअप सपोर्ट देता है। वहीं तिरछा नाम का ये चीता आसपास की सिचुएशन पर नजर बनाए रखता है। तभी बिल्ला बोलू को बोलता है, बोलूड़े जल्दी से तू इस जानवर को खत्म कर दे, तब तक थोड़ा मैं बैठकर आराम करता हूँ। बिल्ला की बात को सुनकर डाकिया घबरा जाता है और जोर से मटका महाराज के जय जय के नारे लगाते हुए खड़ा होता है और भागने लगता है। भागते भागते डाकिया बोलता है, हे मेरे मटका महाराज, अगर मेरी मौत इन हरामखोरों के हाथों हो गई तो इसमें साफ साफ आपकी ही बेइज्जती होगी। ऐसा बोलते ही डाकिया पहली फुर्सत में और तेज भागता है और फिर दोबारा वह चीतों के हाथ नहीं आता। डाकिया के जाते ही बोलू बिल्ले को बोलता है, अरे ओ बिल्ला, ये साला मटका महाराज कौन है रे, जिसकी कृपा से डाकिया बिना डाक दिए ही भाग गया। मटका महाराज के चमत्कार ने आज फिर से एक भक्त को बचा लिया। आखिर कौन है ये मटका महाराज, इसकी तफ्तीश करके हम आपको जरूर बताएंगे।